Hi guys, I hope you are doing well. यार बहुत सारे बच्चों की एक क्वारी आ रही थी कि भैया हमें सीट अलॉट हो चुका है तो अब IISER कैसे ज्वाइन करें, कहाँ पे फीस पेमेंट करें। ओके, इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन वगैरह आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा, तो बहुत सारे बच्चों की हैवी क्वारी डिमांड ट्रैफिक आप समझ सकते हो। ओके, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को इसके बारे में नहीं पता कि कैसे कहाँ पे फीस पे करनी है। ठीक है, हमने थर्टी फाइव थाउजेंड तो दे दिया IISER जेक को, और जो आपकी बाकी जो बची फीस है वो कब देनी है, डॉक्यूमेंट किसको वेरीफाई किससे कब कैसे करवाने हैं। ओके, तो इसके बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं यार। अभी जस्ट और रही बात क्लासों की कि भैया क्लासें कब से स्टार्ट होगी। ओके स्टूडेंट, तो क्लासें तब तक स्टार्ट नहीं होगी जब तक ए, सारे एडमिशन कंप्लीट नहीं हो जाते। जब एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपका इंडक्शन प्रोग्राम होके आपकी क्लासें स्टार्ट की जाएगी। ओके, अब अपन बात करते हैं कि आपको फीस वगैरह कैसे पे करना है, आपका क्या टाइम टेबल रहेगा, आपके इंस्टीट्यूट की दिनचर्या वगैरह वगैरह जो भी कहाँ पे दिया हुआ है, तो इसके बारे में चर्चा करते हैं आज। ओके, तो स्टूडेंट्स IISER तिरुपति ने अपनी गाइडलाइन जारी कर दी है एक तारीख को, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओके, IISER तिरुपति ने यह कहा है कि जो भी बच्चे, जिन भी बच्चों को अलॉट हुआ है इंस्टीट्यूट, ओके, तो उनको जो है इसकी तरफ से एक ईमेल जाएगा। यार ईमेल उन्हीं बच्चों को जाता है जिन्होंने फ्रीज ऑप्शन सेलेक्ट किया हो। जिन बच्चों ने फ्लोट ऑप्शन सेलेक्ट किया हो ना, उनको तो दूसरा भी मिलने के चांसेस रहते हैं, तो उसको मेल वगैरह नहीं आता। ठीक है, फ्रिज जिसने किया है उसी को ही आएगा। ओके, और ये सेम प्रोसेस रहेगा ऑलमोस्ट सभी वेबसाइटों पे। ओके, तो यार तिरुपति की वेबसाइट पे तो अभी ये ऑप्शन दिख रहा है। ओके, फुल गाइडलाइन आ चुकी है इसके रिगार्डिंग, देख सकते हो आप। ओके स्टूडेंट्स, सो इसके ऊपर तो जो है मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी भी दिया गया है, जहाँ पे आप ईमेल क्वारी वगैरह वगैरह जो भी है डाल सकते हो। ओके, then same process रहेगा ऑल सारे इंस्टीट्यूट के लिए। रही बात क्लासों की कि भैया क्लासें ऑफलाइन चलेगी कि ऑनलाइन चलेगी, तो स्टूडेंट्स क्लासें जो है वो फुली ऑनलाइन चलेगी। ठीक है, सारा सेमेस्टर ही मान सकते हो, सारा ईयर। ओके, और अभी तो कोविड सिचुएशन फिर से ज़्यादा बढ़ने के चांसेस लग रहे हैं, एक पता नहीं कौन सा वायरस और आ गया। ओके, तो जस्ट मास्क लगा के रखे यार। आप लोगों ने तो I think eleventh और ट्वेल्थ दोनों ही कोरोना के अंदर निकाले होंगे, घर पे बैठे बैठे लैपटॉप के सामने बैठने की आदत हो गई होगी। ओके, तो जस्ट ये जो सेमेस्टर है एक्सेप्टेड मान सकते हो कि ऑनलाइन ही होगा, चाहे वो आईआईटी हो, आईआईएसटी हो, सारे सब कुछ ऑनलाइन ही हो रहे हैं। IISER भी ऑनलाइन ही होगा। ओके, और फिर से कोविड की सिचुएशन बन रही है अभी, तो अपना फिर से ख्याल रखिए।
ठीक है। और इसके लिए आपको क्या करना है, फीस वगैरह कैसे किसको देना है, तो स्टूडेंट्स ये है IISER कोलकाता की वेबसाइट। ओके, इसके ऊपर भी अभी तक इसका कोई नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आया है। और IISER पुणे भी है, ओके, इसके ऊपर भी कुछ नोटिस वगैरह नहीं दिख रहा है। ओके, देन ये जो IISER मोहाली पे भी नहीं दिख रहा है। ओके, IISER तिरुपति पे दिख रहा है। ऐसे आप जिस भी इंस्टीट्यूट आपको अलॉट हुआ है जो भी, तो उसकी तरफ से आपको मेल तो आएगा ही आएगा। ओके, देन आपको जो भी है इसके रिगार्डिंग ईमेल आ जाएगा और वेबसाइट पे विजिट करते रहे, ठीक है। और।